तो भाई एक शुमारियात दान बास्केटबॉल के हर बारह खिलाड़ियों के स्कोर का हिसाब रखता है और उसके बाद इस मालूमात को स्टेम और लीफ की शक्ल में लिखता है। तो पूरी टीम ने कुल कितने स्कोर बनाए, ये हमें जानना है। अब भाई सारी मालूमात हमें इस चीज़ से निकालनी है और ये टेबल काफ़ी अजीब सा लग रहा है, लेकिन जैसे ही हम जान जाएंगे कि हर नंबर किस चीज़ को दिखा रहा है, हमारे लिए इस तरह के सवालात बहुत ही आसान हो जाएंगे। तो यहाँ पे लीफ वाला जो हिस्सा है वो दिखा रहा है छोटे आदाद को, यानी यहाँ यूनिट्स हैं। तो यहाँ यूनिट्स में हमें मालूम हो रहा है कि हर खिलाड़ी कितना स्कोर कर रहा है। और अब आते हैं इस हिस्से पे जिसको स्टेम कहते हैं। तो स्टेम में हम आदाद को देख रहे होते हैं टेंस में। तो चलें इस मालूमात को ज़रा जानी पहचानी शक्ल में ढाल लेते हैं ताकि इस बात को समझना थोड़ा और आसान हो जाए। यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात खिलाड़ी हैं। इन सब के टेंस सिफ़र हैं, तो यहाँ सब के टेंस की जगह हम सिफ़र लिख लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। और अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पहले खिलाड़ी के यूनिट्स भी सिफ़र हैं और दूसरे के भी। तीसरे के यूनिट्स दो हैं, चौथे के चार हैं, पाँचवें के सात, छठे के भी सात, सातवें के नौ। सही। तो अब आते हैं यहाँ, और यहाँ जो है चार खिलाड़ी हैं। इन सब के स्कोर्स में एक एक टेन है, यानी यहाँ भी एक आएगा, यहाँ भी, यहाँ भी और यहाँ भी। अब इनके यूनिट्स पे आते हैं। इस वाले का यूनिट एक है, इसका भी एक है, इसका तीन है, इसका आठ है, यानी इस खिलाड़ी का स्कोर ग्यारह है, इसका भी ग्यारह है, इसका तेरह है और इसका अठारह है। और यहाँ सबसे आखिरी खिलाड़ी का स्कोर दिया हुआ है जिसके दो टेंस हैं और यूनिट सिफर हैं, यानी इसका स्कोर है बीस। तो भाई स्टेम और लीफ की मदद से हमने हर खिलाड़ी का स्कोर तो मालूम कर लिया, लेकिन इस तरह से मालूमात को दिखाने का फ़ायदा क्या है? भाई अगर आप गौर करें तो यूँ सारे खिलाड़ी तीन ग्रोहों में, यानी तीन ग्रुप्स में बट गए। सिफर से नौ तक स्कोर करने वाले खिलाड़ी यहाँ हैं, दस से उन्नीस तक स्कोर करने वाले खिलाड़ी यहाँ हैं और बीस से ऊपर स्कोर करने वाले खिलाड़ी यहाँ हैं। तो यूँ पूरी मालूमात को देखना थोड़ा आसान हो जाता है।
खैर, ये सारी बातें तो हो गई, अब ज़रा आते हैं अपने सवाल पे। सवाल में हमसे पूछा गया था कि पूरी टीम ने कुल कितने स्कोर बनाए। तो ये जानने के लिए हम इन सारे स्कोर्स को आपस में जमा कर देंगे। 20 जमा 18 जमा 13 जमा 11 जमा 11 जमा 9 जमा 7 जमा 7 जमा 4 जमा 2 बराबर होते हैं 102 के, और यही हमारा जवाब है।